फेंट्स एक important information आपसे share करनी है कल राज्य सभा में डॉक्टर बीरेंद कुमार ने EWS के matter पे एक जबाब दिया है और वो जबाब इस question पे था कि EWS के limit एट लाक रुपीज क्यों है तो Supreme Court में यह matter चल रहा है लेकिन यहाँ पर इसका जबाब राज्य सभा में दिया है क्या जबाब दिया है क्या वो जबाब इतना sufficient है कि वो Supreme Court में अगर दिया जाएगा तो Supreme Court उससे agree हो जाएगी यह हम पूरा detail में बात करेंगे क्या उन्होंने कहा है कौन से article की उन्होंने बात की हुई है कौन से amendment act की उन्होंने बात की हुई है क्या पूरा बात है यह हम पूरे detail में बात करेंगे और इससे OBC और EWS के reservation पे प्रभाव पड़ेगा या नहीं पड़ेगा क्या OBC और EWS के बच्चों को reservation मिलेगा अब इसे बहुत जारे बच्चे हैं जो confused है कि वो कहते हैं कि सर 15% AIQ में 27% OBC और 10% EWS का reservation का अलग case है EWS में 8 लैक रुपीज का अलग case है हाला कि जब ये बात हुई थी कि सुप्रिम कोड ने भी कहा था कि हम reservation का जो cap है means ultimately बात वही है कि reservation का cap अगर हम बढ़ा रहे हैं तो एक reason होना चाहिए कि 8 लैक रुपीज क्यों इसका amount है EWS का तो यहाँ पर दोनों बाते साथ में आ जाती हैं एक तो reservation का भी आ जाता है कि reservation का cap क्यों बढ़ाया जाए और बढ़ाया जाए तो उसके पीछे proper reason होना चाहिए proper reason ये है कि EWS का limit 8 लैक रुपीज क्यों है अगर ये बात साबित हो जाती है EWS का limit 8 लैक रुपीज क्यों है ये government बता देती है जो भी amendment या जो भी act उन्होंने बताया हुआ है उससे satisfy कर देती है Supreme Court को तो ये matter यहीं पर finish हो जाता है फिर आपको reservation और उसमें कोई problem नहीं है कि क्या matter है क्या पूरा detail है किसके बारे में पूरा बताया गया है ये हम इस video में last तक देखेंगे और समझे की कोशिस करिएगा कि क्या इसका नतीजा निकल सकता हूँ इसे hopefully ये matter वहीं पर solve हो जाएगा जब भी इसकी hearing होगी government अपने इस जवाब से satisfy कर देगी क्योंकि इसमें यहाँ पर बहुत सारे article और amendment जो उन्होंने बताया हुए है वो detail study करने के बाद अगर आप देखेंगे तो आपको खुद लगेगा कि हाँ ये possibility बनती है और अगर EWS का matter 8 lakh rupees का यहाँ पर solve हो जाता है that means कि सुप्रिम कोटे का था कि अगर हम cap बढ़ाते हैं तो उसके पीछे reason होना चाहिए ऐसे आप reservation के cap को बढ़ा नहीं सकते हैं तो अगर ये satisfy हो जाते हैं तो जायर सी बात है फिर EWS और OBC को reservation मिलेगा और ये cap बढ़ेगा तो क्या है चलिए देख लेते हैं यहां पे इन्हों ने ये amendment act और constitution की बात की हुई है कि उसके basis पे ये दिया हुआ है ministers of social justice and employment यहां पे पूरी जो बात हुई है वो हम देख लेते जैसे कि इंप्रॉइमेंट डॉपर भी मैंने बताया था वही बात यहां पे डीटेल में बताया हुए उन्होंने हलाकि this has been challenged in supreme court and the matter is under consideration for the supreme court इसके बारे में बोला गया है कि ये matter है लेकिन सबसे important बात यह है कि जो भी जो भी यहां पे बोला गया है सबसे important बात यह है कि जिस constitution और amendment act की बात की गई है वो है the constitution's 103rd amendment act 2019 over week है the constitution amendment act 2019 was amendment with a view to advance reservation of the economical weaker sections of the society the act made amendments article 15 and article 16 इन दोनों में amendment किया गया है constitution of India ठीक है तो यह जो बाते हैं यह सारी constitution के base पे ही है और अगर आप देखेंगे तो article 15 15 जो है इसमें बहुत सारे रूल्स है equality के rules है ठीक है और सबसे important बात यह है कि इसका जो amendment है amendment economical weaker section should be considered as a prime factor इसका यह जो amendment हुआ है 156 यह यहां पर है इसके अलामा the provision related to their advancement should be taken up by the state number third economical weaker section of the society should be given reservation as for maximum 10% ठीक है यहां पर यह सारे criteria दिये हुए जो भी amendment यहां पर दिया हुआ article 16 जो कहता है वो क्या कहता है वो यहां पर दिया हुआ है article 16 में there should be equal opportunity ठीक है there should be no discriminations इस तरह का दिया हुआ article 16 का जो amendment है उसमें no government authority और any other person और authority shall be prohibited the state from making any law related to the reservation of EWS sections यह सारे laws हैं जो state को follow करने पड़ेंगे वो amendment नहीं कर सकते हैं इसमें the law made for their reservation should not exceed 10% 10% से उपर भी नहीं हो सकता means कहने का मतलब यह का article 15 और 16 में जो भी amendment हुआ है वो पूरा सोस समझ के हुआ है यह पूरा detailed analysis करके हुआ है अगर यह बातें government देती है तो वहां पर यह सारी बाते प्रूफ हो जाएंगी उसके पास यह basic data है basic rules है basic constitutions है जिसके बेस पर उन्होंने यह factors बनाए हुए है तो यह एक positive factor होगा government के लिए जब भी सुनवाई होगी जिसकी वजह से यह code को मान सकती है जिसके बहुत जादा chances है तो यह hopefully कुछ यह इस तरह से information हो सकती है that's all